एक शायरी आपने बहुत बार सुनी होगी कि मैं अकेला चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग जुड़ते गए और कारवां बनता गया। ये तस्वीरें, अगली जो तस्वीर आप देखने जा रहे हैं उसके बाद इस शायरी का मतलब भी आपको समझ में आएगा और ये तस्वीरें क्यों उभर कर सामने आई है इसकी जानकारी भी आपको पता चलेगी। दरअसल हमारा एक सहयोगी Samacharplus का camera person, senior camera person Baijnath Mahto Ranchi के रिम्स में जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहा है और उसको इंसाफ दिलाने के लिए प्रेस क्लब के अध्यक्ष राजेश सिंह यहां पर धरने पर बैठे अकेले। मांग ये थी कि जब तक गिरफ्तारी नहीं होगी ये धरना जारी रहेगा और उनका साथ देने तमाम मीडिया हाउस के पत्रकार यहां पर एकजुट हो रहे हैं, पहुंच रहे हैं और इस धरने को सफल बनाने की कोशिश की जा रही है। कोशिश की जा रही है कि जिन लोगों तक आवाज़ें नहीं पहुंच रही है, जो लोग सोए हुए हैं नींद में, उन्हें जगाया जाए। और कल सुबह 10 बजे से राजेश जी यहां पर बैठे हैं धरने पर और तमाम पत्रकारों का साथ मिल रहा है। लगातार राजधानी रांची में बारिश हो रही है, ठंड बढ़ रही है, बावजूद इसके पत्रकार यहां पर डटे हुए हैं फौलादी इरादों के साथ। सीधे हम राजेश जी से जुड़ेंगे और जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि बैजनाथ की हालत और पुलिसिया कार्रवाई अब तक क्या कुछ ये देख पा रहे हैं। राजेश जी, जिस तरह से बैजनाथ की स्थिति अभी भी नाजुक बनी हुई, डॉक्टर्स कुछ कह, ठोस कुछ कह, कह, कह पाने की स्थिति में नहीं है, दूसरी तरफ पुलिसिया कार्रवाई सिर्फ आश्वासन।
बिल्कुल, हम लोग तो बेहद नाराज़, निराश हैं और इसी वजह से नारा, नाराज़ भी हैं और हम लोग को धरने पर बैठना पड़ा। कोई हम लोग पॉलिटिकल पार्टी के नहीं हैं जो कि हम लोग धरना प्रदर्शन करें और ये करें, लेकिन चूंकि मजबूर किया स्थानीय पुलिस ने, जिस तरह से घटना घटी, दस तारीख की घटना है, सारे लोगों को पता है। उसके बाद <clears throat> उस पर हमला होता है बैजनाथ पर, बैजनाथ एक सनहा दर्ज कराता है, ग्यारह को हमला हो जाता है, उसके बाद भी पुलिस सोई हुई है। उसके बाद जानकारी मिलती है कि पुलिस तलाश कर रही है कि उसके परिजन कहाँ हैं जो एफआईआर दर्ज कराए। इतनी मामूली सी बात, जब सनहा दर्ज है, उसमें नाम भी दिया हुआ है, तो आप उसको तत्काल उसको एफआईआर में परिवर्तित करके आप तुरंत कार्रवाई कर सकते थे, लेकिन नहीं किए। इसका परिणाम ये हुआ कि वो जो अपराधी है उसको भागने का मौका मिल गया। अब वो भाग गया, अब पुलिस तलाश कर रही है दो दिन से, और लास्ट में फिर पुलिस हाथ खड़ा कर देती है कि भाई हमसे नहीं होगा अब। तो इतना बड़ा पुलिस का तंत्र हमारे राज्य की राजधानी रांची में, और एक मामूली से अपराधी को आप गिरफ्तार नहीं कर पा रहे हैं और पूरा तंत्र जो है हाथ खड़ा करके खड़ा हो गया कि हमसे नहीं हो पाएगा और पच्चीस हजार का इनाम घोषित कर दिया। तो ऐसे पुलिस से हम लोग क्या इससे उम्मीद कर सकते हैं? और हम लोग इसीलिए इस यहाँ पर बैठे हैं कि जब तक इसकी गिरफ्तारी नहीं हो जाती है तब तक हम लोग जो है ये धरना कार्यक्रम करेंगे। जहाँ तक रहा बैजनाथ की तबीयत का, तो अभी भी जो है स्थिति गंभीर बनी हुई है। हम लोग लगातार डॉक्टर से संपर्क में हैं। सुबह भी ब्रजेश भी आए थे, अभी जस्ट फिर से बात हुई, एक नया चीज़ सामने भी आ रहा है। ये ये बड़ा मतलब और भी एक गंभीर बात है।
कि एक तरफ तो पुलिसिया कार्रवाई नहीं हो रही है, दूसरी तरफ जो हमारा बैजनाथ जो जीवन और मौत से जो जूझ रहा है और उस पर भी खतरा खतरा मंडराने लगा है। जो सूचना मिली है कि एक संदेहास्पद व्यक्ति है, वो आ रहा है, मुरेठा पगड़ी कुछ बांधे हुए है और दो दिन से लगातार उसको देखा जा रहा है कि वो आता है, देखता है, वहाँ रैकी कर रहा है और उसके बाद चला जा रहा है। इसकी शिकायत जो है वो बैजनाथ की बहन ने भी की है। तो पुलिस को हम लोगों ने खबर किया, इंस्पेक्टर साहब से बात हुई है, इंस्पेक्टर साहब ने कहा है कि वहाँ पर मैं कुछ आर्म्स फोर्सेस भेज रहा हूँ। अभी जस्ट हमने बरियातू थाना में जा कर के एक कंप्लेन लिखवाया है। तो इस तरह से एक असुरक्षा की भी भावना है। इलाज की क्या स्थिति हुई वो भी पता है कि रात की घटना है, करीबन आठ से दस घंटा बिना इलाज के वो अस्पताल में पड़ा रहा। तो पूरा सिस्टम जो है, मैं ये पूरी बात इसलिए बता रहा हूँ कि आप पूरी सिस्टम पर गौर कीजिए, पूरा सिस्टम फेलियर है।
पत्रकार अगर रिपोर्टिंग के लिए कैमरा और माइक लेकर या हाथ में कलम लेकर सड़क पर निकलता है तो किसी को इस बात की आज़ादी नहीं है कि वो पत्रकार पर हमला कर उसे अस्पताल पहुंचा दे। राकेश हमारे वरिष्ठ सहयोगी हमारे साथ है। राकेश, जिस तरह से लगातार पत्रकारों पर हमला होता है, कितना कठिन हो जाता है सड़कों पर निकलकर रिपोर्ट्स गैदर करना, रिपोर्टिंग करना?
नहीं, बिल्कुल देखिए स्थिति तो नाजुक रहती ही है और हम लोग बाहर भी जाते हैं, शहर से भी बाहर जाते हैं, तो एक तो डर तो बना ही रहता है। और जो हमारे साथी baijnath mahto के साथ हुआ और जिस जिस रात ये घटना हुई, उसी शाम हमारी मुलाकात भी हुई थी, कांग्रेस में भी मुलाकात हुई थी कवरेज के दौरान, जेएमएम में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मुलाकात हुई थी। काफ़ी हंस हंसमुख थे वो, हैं वो दरअसल, और उसी अंदाज में वो हमसे मिले भी थे। तो बिल्कुल सरप्राइजिंग रहा जब ये सुना मैंने कि उनके साथ इस तरह की घटना घटी है। बहरहाल जिस तरीके से पुलिस तमाम चीज़ों को लेकर बढ़ रही है, आपने देखा होगा कि सरकार का भी प्रेशर है, मुख्यमंत्री लगातार इन चीज़ों को लेकर सक्रिय नज़र आ रहे हैं, बावजूद इसके पुलिस का जो रवैया है वो बेहद निराशाजनक है। और जहाँ तक उनकी ट्रीटमेंट की बात है तो लगातार स्वास्थ्य मंत्री भी चीज़ों को देख रहे हैं और जो सूचनाएं हैं हम लोगों को कि अब से थोड़ी देर के बाद स्वास्थ्य मंत्री खुद यहाँ आएंगे और ये भी इस बात को भी लेकर भी बात की जा रही है कि अगर ज़रूरत पड़े तो उनको बाहर भी इलाज के लिए ले जाया जाए। तो हम यही चाहते हैं कि भाई पहले उनका इलाज प्रॉपरली हो, वो होश में आए, हम लोग के बीच आ जाएं वो फिर से, और जो पुलिसिया कार्रवाई है, जो उनके पीछे जो लोग भी थे, उनकी जल्द से जल्द गिरफ्तारी हो।
जाहिर तौर पर बहुत महत्वपूर्ण बात इन्होंने कही कि शांतिपूर्ण तरीके से हम अपना आंदोलन कर रहे हैं, क्योंकि पहली प्राथमिकता हमारी यह है कि बैजनाथ स्वस्थ हो जाए, हमारे बीच लौट जाए और उसके बाद फिर हम दबाव लगातार बनाते रहे प्रशासन पर कि उनकी गिरफ्तारी हो। सोरेन जी हैं, उनसे भी हम कुछ सवाल लेंगे। सोरेन जी, जिस तरह से पुलिसिया कार्रवाई है अब तक की, बहुत दिन के बाद एसएसपी साहब सामने आए, पच्चीस हज़ार रुपये इनाम की घोषणा कर दी, गिरफ्तारी के नाम पर कुछ होता दिख नहीं रहा है, किस रूप में देख रहे हैं पुलिस की कार्रवाई को?
देखिए, फ़िलहाल दो दिन जो पुलिस की एक्सरसाइज है, ये लगता है कि बहुत प्रेशर बनाने के बाद और बहुत हम लोगों के आंदोलन के बाद पुलिस थोड़ी सी हरकत में आई है। चलिए वो अपना काम करे, लेकिन पत्रकारिता और पत्रकार का ये दौर बड़ा मुश्किलों से गुजर रहा है। एक तरफ जहाँ इसकी साख पर सवाल उठ रहे हैं, वहीं पत्रकारों पर हमले भी हो रहे हैं और ये ये हमला यह बता रहा है कि हम एक लोकतांत्रिक व्यवस्था में नहीं जी रहे हैं। शायद इस लोकतांत्रिक व्यवस्था को हाईजैक कर लिया गया है और हमारी जो यह आंदोलन है, हमारी जो डिमांड है, ये सिर्फ बैजनाथ के सेहत के लिए या उस हमले के लिए नहीं है, बल्कि उस हमले के लिए भी है जो लगातार पत्रकारों पर हो रहे हैं। तो पूरा समूह यह डिमांड करता है कि झारखंड में भी पत्रकारों की सुरक्षा सुनिश्चित की जाए, जैसे आम लोगों की सुरक्षा और एक अलग-अलग तबकों की वकीलों की सुरक्षा होती है, चिकित्सकों की सुरक्षा होती है, तो पत्रकारिता जो मुश्किल भरे पेशे से जुड़े हुए लोग हैं, इन्हें भी सुरक्षा मुहैया कराया जाए। कम से कम इस बात की गारंटी हो कि इनके खिलाफ जो अपराध होते हैं उसमें दोषियों पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए।
जाहिर तौर पर जयशंकर जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। जयशंकर जी, आपसे सवाल ये है कि पत्रकार प्रखंड का हो, ज़िले का हो, राजधानी का हो, पत्रकार पत्रकार होता है। जब राजधानी के पत्रकार को इंसाफ मिलने में इतना वक्त लग रहा और इतनी सारी परेशानियां आ रही हैं, तो हम क्या कल्पना कर सकते हैं जो ग्रामीण क्षेत्रों में प्रखंड लेवल पर पत्रकारिता करे, उनके साथ अगर भगवान ना करे, खुदा ना करे, इस तरह की घटना हो तो?
देखिए, इस घटना से हम लोग बहुत दुखी हैं, मन में पीड़ा है, आक्रोश है। ये इसलिए है कि ये सड़ी गली व्यवस्था को दिखाती है कि एक पत्रकार जब काम करने जाता है या काम कर रहा होता है और उसके साथ इस तरह की घटना होती है, घंटों उसका इलाज नहीं होता है जब तक कि उसकी पैरवी अप्रोच नहीं होते हैं, तो ऐसे में तो सड़ी गली व्यवस्था को सुधारने के लिए एक हम मान सकते हैं कि बैजनाथ है, आजकल कोई और हो सकता है, तो ये इस व्यवस्था को सुधारने की भी ज़रूरत है। और हम उम्मीद करेंगे कि जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन और सरकार समुचित इलाज कराए हर इसका बैजनाथ का जो करा भी रही है। लेकिन जो दुख की बात, सबसे बड़ा बात यह है कि चार दिन हो गए, आरोपी आज भी आपके आसपास घूम रहा है, इस तरह की सूचनाएं आ रही हैं, लेकिन आरोपी पकड़ा नहीं जा रहा है। ये बड़ा सवाल है पुलिस प्रशासन के ऊपर।
बहुत बड़ा सवाल है और ये धरना, ये विरोध जारी रहेगा। और एक शायरी के साथ मैं आपके साथ आपसे विदा ले रहा हूं और इस शायरी को चेतावनी समझा जाए कि शाखों से टूट कर गिर जाए वो पत्ते नहीं हम, आंधियों से कह दो कि अपनी औकात में रहे। कैमरा पर्सन नवल के साथ शारिफ इब्राहिम, samacharplus, रांची।